आज हम एक टॉप बनाएँगे, उसके लिए मैंने ये फैब्रिक ले रखा है। ये मैंने डेढ़ मीटर फैब्रिक लिया है। अब हम सबसे पहले इसके नीचे वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। मैं अपने साइज़ का बना रही हूँ, आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। सबसे पहले मैं इसके नीचे वाले पार्ट की कटिंग करूँगी। उसके लिए हमें स्टार्टिंग से 14 इंचेस पर एक मार्क लगाना है। ये 14 इंचेस है और यहाँ पर एक मार्क लगाना है। हमें इस तरह से मार्क करके यहाँ से कट कर लेना है। मैंने ये नीचे वाला पार्ट कट कर लिया है, अब मैं इसे साइड में रख दूँगी। अब हम ऊपर वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। इसकी लंबाई भी 14 इंचेस लेनी है। अब इसको फोर फोल्ड करना है। उसके बाद मैं अपना एक टॉप लूँगी, जिसके अकॉर्डिंग मैं इसे कट कर लूँगी। टॉप को हमें ऐसे फोल्ड करना है और कपड़े पर इस तरह से रखना है। उसके बाद इसके अकॉर्डिंग हमें इसे मार्क कर लेना है। मैंने इसे मार्क कर लिया है, अब मैं इसे कट कर लूँगी। मैंने इसे कट कर लिया है। ये दो पार्ट है, एक फ्रंट पार्ट है और एक बैक पार्ट है। अब हम पीछे वाले पार्ट का गला इतना ही रहने देंगे और आगे वाले का थोड़ा सा बड़ा करेंगे। उसके लिए एक पार्ट को इस तरह से फोल्ड करना है। उसके बाद पर दो इंच पर निशान लगाना है। मैंने दो इंच लिए हैं और यहाँ पर मार्क करना है और इसे राउंड शेप में कट कर लेना है। ऐसे राउंड शेप देना है और इसके बाद इसे कट कर लेना है। हमारे दोनों पार्ट तैयार हो चुके हैं। अब हम इसके लिए कॉलर कट करेंगे। उसके लिए मैंने दूसरा कपड़ा लिया है। उसके लिए मैंने ये ब्लू कलर का कपड़ा लिया है क्योंकि इसके ऊपर ब्लू कलर के डॉट्स है तो ये इसमें सही लगेगा। अब इसमें हम कॉलर की तरह गले पर एक पट्टी लगाएँगे जो कि यहाँ से स्टार्ट करके पूरी यहाँ पर घूम के यूँ और यहाँ तक आएगी। हमें वो पट्टी यहीं तक लगानी है। हमें दो मार्क लगा लेना है। अब हमें ये इंची टेप से नाप लेना है कि ये कितने इंच का होता है।
पाँच इंच यहाँ तक, उसके बाद नाइन, फाइव और नाइन फोर्टीन और फाइव यहाँ तक, फाइव फाइव टेन, टेन और नाइन नाइनटीन। तो हमें नाइनटीन इंच की एक पट्टी काटनी है। मैंने ब्लू कपड़ा ले लिया है, इसको मैंने ऐसे फोल्ड किया है और अब मैं इसको नाइनटीन इंच तक नाप लूँगी, ये कहाँ तक होता है। यहाँ पर मेरा नाइनटीन इंच हो रहा है। तो अब मैं यहाँ पर एक मार्क लगाऊंगी। अब हमें इसको यहाँ तक फोल्ड कर लेना है। यहाँ तक फोल्ड करने के बाद हमें इसे थोड़ी सी शेप देनी है। यहाँ से थोड़ा सा ज़्यादा लेना है और फिर इसे नीचे ले जाना है इस तरह से। उसके बाद इसे कट कर लेना है। ये मैंने एक्स्ट्रा इसलिए लिया है क्योंकि ये सिलाई के अंदर जाएगा। इसके बाद हमें बांधने वाली पट्टी काटनी होगी। उसके लिए इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है। अब ये फोर फोल्ड है, एक दो और तीन चार। इसके लिए हमको यहाँ से थोड़ा सा कम लेना है, उसके बाद ये नीचे से थोड़ा ज़्यादा रहेगा और ऊपर से कम रहेगा। ये ऐसे खुल जाएगा, इसको बीच में से अलग कर लेना है। अब हम इसको ऐसे बनाएंगे, इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ से पूरा यहाँ तक ले जाकर सिलाई कर देंगे, फिर इसको सीधा कर लेंगे। अब हम सिलाई स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमको शोल्डर अटैच कर लेने हैं, तो यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगाएंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगाएंगे। मैंने दोनों शोल्डर अटैच कर लिए हैं। इसके बाद अब मैं ये पट्टी इस गले पर अटैच करूँगी। ये यहाँ से लगकर यहाँ तक आएगी। सबसे पहले इसको अंदर से सिलाई करके स्टार्ट करना है और उसके बाद ऊपर इस तरह से फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। लेकिन उससे पहले ये जो इतना खाली पार्ट बचेगा उसके ऊपर हम एक छोटी सी पाइपिंग यहाँ पर लगा देंगे, जिससे ये इस तरह से हो जाएगा। और ये लगाने से पहले इसके अंदर ये जो हमने बांधने के लिए बनाई थी दो, इनको यहाँ पर कॉर्नर पर अटैच करना है। यहाँ पर उसके बाद इस तरह से हम इसको यहाँ पर बांध सकते हैं। तो आपको ये पूरा बना लेना है। मैंने नेक पर ये पट्टी लगा ली है और ये भी लगा लिया है। इसको हम ऐसे बांध देंगे। अब हम इसकी स्लीव्स कटिंग करेंगे। स्लीव्स के लिए मैंने एक और कपड़ा लिया है। मैं थ्री फोर्थ स्लीव्स बनाऊंगी। उसके लिए मैंने स्लीव्स की लंबाई फिफ्टीन इंचेस ली है। इसके बाद मैं टॉपर को इस तरह से रखूँगी ताकि मुझे पता पड़ जाएगा कि मुझे कितनी लंबी स्लीव्स चाहिए। यहाँ से इस पर मार्क कर लेना है इसी शेप में। ऐसे मार्क करके आपको यहाँ से कट कर लेना है। मैंने ये स्लीव्स कट कर ली है। खुलने के बाद ये ऐसी दिखेगी, हमें यहाँ से इसे अटैच करना है। अब मैं स्लीव्स के नीचे की डिज़ाइन बनाऊंगी। उसके लिए हमें एक स्क्वायर शेप कपड़ा लेना है। ये डबल कर रखा है मैंने इसको, फिर इसको इस तरह से फोल्ड करना है। उसके बाद हमारी स्लीव्स को भी हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है और इसी के नाप के अकॉर्डिंग इसे कट कर लेना है। जैसे ये यहाँ तक है तो यहाँ से कट कर लेना है। और ये जो नीचे है, नीचे की तरफ भी राउंड शेप में कट कर लेना है। ये खुलने के बाद ऐसा हो जाएगा। इसे हम ऐसे सिलाई लगा के यहाँ पर ऐसे अटैच करेंगे, जिससे ये डिज़ाइन बन जाएगी। नीचे से फोल्ड कर लेना है और यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। अब मैं अब मैं इसके अंदर स्लीव्स अटैच करूँगी और ये डिज़ाइन अटैच करूँगी। मैंने दोनों तरफ स्लीव्स अटैच कर ली है। ये स्लीव्स नीचे से कुछ इस तरह से बनी है। अब मैं इसके नीचे वाला पार्ट अटैच करूँगी। इसको मैंने पहले नीचे से फोल्ड कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर बॉक्स प्लेट बनाते हुए, बॉक्स प्लेट बनाने के लिए सबसे पहले इसको इधर से ऐसे करना है और इधर से ऐसे करना है। इस तरह से सारी तरफ बॉक्स प्लेट बनानी है और यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। उसके बाद इन दोनों पार्ट्स को अटैच कर लेना है। ये सब अटैच करने के बाद मैं इसको दोनों तरफ से फिट कर दूंगी।
मैंने इसे नीचे से अटैच कर दिया है और साइड में से फिट भी कर दिया है। तो मेरा टॉप रेडी हो चुका है।